हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैई चैनल फ्रेंड्स मिसिस कोली की तरफ से प्यार भ्रहन मश्कार सत्ष्रियाकाल अदाब दोस्तो एक बर मैं फिर हाजी रूएक नई रस्पी के साथ आज हम बनाने वाले हैं छोले भुटूरे के साथ खाने वाले छोले जी हाँ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं शायद इस तरह से आपने कभी ना बनाए होंगे तो चलिए फिर देड़ ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं इसे हम अपने घर पर असानी से किस तरह से बनाएंगे और इसमें कौन-कौन से हम मसाले देख लेते हैं तो ये देखें फ्रेंड्स मैंने रात भर चोले भीगो कर रख दिये थे अचीतरा से धो कर 400 ग्राम के ग्रीव ये चोले हैं तो बहुत अचीतरा से फूल चुके हैं अब हमें इन्हें करना है बॉयल तो बॉयल करने के लिए मैं इसमें कौन-कौन से और आदा चमच मैंने लिया है नमक और ये है चाय पती यानि कि टी बैग मैंने बनाया है एक बड़ा चमच इसमें चाय पती डालकर इसे बंद कर दिया है पोटली बना दी है साथ में कुछ काली मिर्चली है और लॉंग लिये है चार-पांच दो हरी लाइची और एक लेती हूं कुकर और उसमें डालते हैं छोले तो रात बार आप भिगो कर रख दीजिए फिर ज्यादा समय नहीं लगता सिरफ एक विसल लगवाएंगे इसको बॉयल करने के लिए और उसके बाद मैं ऐसे 15-20 मिनट लो फ्लेम पर पकने दूँगी बस हमारे छोले जो है और एड़ कर रही हूं क्योंकि छोले जो है अच्छी तरह से भीग जाने चाहिए और थोड़ा सा पानी उपर भी रहे तो हमारे छोले बहुत ही बढ़िया बॉयल होंगे तो चलिए फिर रख देते हैं से फ्लेम अन करके और पकने देते हैं तो यह देखिए आदा घंटा ह हो चुका है तो फ्रेंड्स कलर देखिए आप कलर कितना बढ़िया आया है अनारदना पौडर डालने से और यह चाय पती की जो पोटली हमने बना कर डाली है आप इसमें आमला भी डाल सकते हैं चार-पांच पीस आमला के इसमें डालकर बॉयल कर दीजिए तब भी कलर चुके हैं देख रहे हैं आप गरम बहुत हैं तो मैंने एक विसली से लगवाई थी और उसके बाद मैंने 20 मिनट इसे लो फ्लेम पर अराम से पकने दिया है तो छोले तो हमारे हो गए हैं बिल्कुल तयार रखते थे हैं साइड पर और अब देखिए फ्लेम आन करके मैंने कड़ाई रख दिया और डाल दिया इसमें तीन चार बड़े चमच ओईल तो जैसे ही गरम होता हम डालते हैं इसमें कुछ मसाले तो जिसमें मैंने लिया है तेज पत्ता यह है जवित्री दालचीनी का टुकड़ा बड़ी लायची आदा चमच अजवाएन एक चमच साबु जीरा और हरी मिर्च कट करके सबसे पहले मैं इसमें आड़ करूंगी दो चुटकी हिंग तो अब फिर डाल देते हैं खड़े मसाले और हरी मिर्च कटी हुई लंबाई में और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे कम से कम कुछ सेकिंड तो करेंगे जिसे का जो फ्लेवर है खड़े मसालों का ओईल में अच्छी तरह से आ जाए और खुश्बू बड़ी आनी स्टार्ट हो जाती है जब हम हिंग का तड़का लगाते हैं और अब डालूंगे मैं इसमें तीन प्याज हैं जिसे मैंने चौपर में चौप कर लिया है पेस्ट नहीं बनाया लेकिन इ यह आज हमारे भून कर त्यार होते हैं। आप पेस्ट बना अकर भी इसमें एड़ कर सकते हैं तो इसे मैं हल्का गौर्डन कलरused अने तक भूण लूंगी तो यह देखिए हलका गोल्डन कलर आ गया है इसमें अब डाल देते हैं इसमें डेट चमच के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट यह लीज़े अड़ कर दिया मैंने और मिक्स कर देंगे इसे प्याज के मसाले में और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे कम से कम एक से दो मिनट और ताकि प्याज, अधरक, अच्छी तरह से भून जाए कच्छा फ्लेवर बिलकुल खतम हो जाए तो यह देखिए लसन, अधरक और प्याज हमारा बहुत अच्छी तरह से भून चुका है तो अब हम डालते हैं कुछ मसाले तो मसाले देख लेते हैं यह मैंने लिआ है नम रोस्टीड कसूरी में थी और ये है गरम मसाला एक चमच ये है एक चमच चना मसाला और ये है आदा चमच हल्दी पाउडर और ये फ्रेंड्स मैं ले रही हूँ इसमें डालने के लिए ड्राई मिंट जो सुखा कर मैंने रखे हुए है इसका फ्लेवर तो मतलब की छोले में इतना जबरदस्त आता है न मैं आपको बता नहीं सकती है ये आप जरूर एड़ कीजिएगा और मेरे मुह में तो अभी पानी आ रहा है मैं आपको क्या बता हूँ तो मैंने पहले से ही ड्राई करके सुखा कर मिंट को रखा हुआ यानि कि पुदीने को रखा हुआ है और ज देखिए कितनी सारे मैंने पुदीने सुखा कर रखे हैं उसके पत्ते तो मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे तो यह देखिए हमारे सूखे मसाले भी अची तरह से भून चुके हैं अब हम डालते हैं इसमें हमारे टमाटर की पेस्ट जिसे मैंने चार टमाटर के मीडियम साइज के मिक्सी जार में पीस लिया है और अब मिक्स करेंगे इसे अची तरह से खुश्बू बड़ी जबर्दस आ रही है बहुत ही जबर्दस खुश्बू आते हैं जब हम इसमें ड्राइ मिंट एड़ कर देते हैं न मसाले में और कसूरी मेथी की भी जबर्दस खुश्बू है तो हम मैं थोड़ा सा पानी एड़ कर रही हूं और क्योंकि जो जार में तो बीच-पीच में चला भी देंगे एक बार जब तक इसमें से ओयल सेपरेट ना हो जाए तो कर देते हैं कवर दो तीन मिनिट हुए है फ्रेंट्स देखिए ओयल सेपरेट हो गया है तो काफी अच्छी तरह से हमारा मसाला पक रहा है जबरदस खुश्बू भी आ रही है औ और इसे मैं दो-तिन मिनिट और कवर करके पकने दूँ कि जब तक यह अच्छी तरह से भून नहीं जाता मसाला मसाला भूनना बहुत जरूरी होता घ्रेक्षबूँ miejsce है कि तो मसाला च्ची तरह बून को ऑफ दरह बस अब हमें क्या करना है बस चोले जो उबाले हैे हैlichen ना हमने उस में से दो बड़े चमच हम इसमे एड़ करेंगे और इसे इस saja प्रेश करेंगे ताकि जो हमारी ग्रेवी बनेगी ना चोले की वह बहुत ही ठीक बनेगी तो इसे अच्छी तरह से मैश कर दीजिए, और मसाले में मिक्स कर देंगे, ये देखिए, और देखिए कितने अच्छी तरह से बॉयल हुए हैं, फटा फट से मैश हो गया हैं, तो मसाले में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और भून लेंगे, ये लीजिए, पता भी नहीं ल पानी समेत इसमें एड़ कर देंगे जितना भी पानी बचा था और मिक्स करेंगे से एक बार आप कलर देखिए छोले का कितना जवर दस्ता है बिल्कुल ब्लैक हो गए है और जब यह हमारी सब्जी बनेगी ना ओई होई होई मैं बता नहीं सकती आपको बहुत ही टेस्टी ब भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए तो अब हमें बनानी है इसकी ग्रेवी तो पानी एड़ कर देते हैं थिकनेस आपके उपर है आप जितनी ग्रेवी रखना चाते हैं उसकी एक और इसमें पानी आड़ कर सकते हैं तो वैसे भी जैसे ही यह थोड़े से ठंडे होते हैं तो में तो 20 बैसे चेक करें गे तो 20 मिनटली पूरे उचुकी है इसे अच्छी तौन से पकते विए पानि को और सारे मसालों को और चोलों को तो मेंने डाल दिती है सिमें घरम अंहरा धनिया गरा मसाला तो मैं पहले ही आड़ कर चुकी थी तो मिक्स कर देते हैं एक बार अच्छी तरह से तो छोले दो हमारे हैं बिल्कुल त्यार बस अब हमें और कुछ नहीं करना थोड़ा सा ठंडा करते हैं तो फिर मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ कि यह किस तरह के बने हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स क्या लुक आया है देख रहे हैं और थिकनेस देखिए कितनी अच्छी आगई ग्रेवी की सिर्फ पांच मिनिट के बाद मैंने आपको यह सर्व करके दिखा रही हूँ और बहुत ही अच्छे हैं हमारे छोले बने कर त्यार हो चुके हैं इसे आप भटूरे के साथ खाएं चावल के साथ भी खा सकते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे तो कैसी लगी है आपको मेरी यह रेस